साधकों, अगला प्रश्न एक sadhak का है। इस sadhak का नाम है जिगर शाह। जिगर शाह जी लंदन यूके में रहते हैं और मैं अलग से बता दूं, इनकी साधना अच्छी चल रही है, इनकी कुण्डलिनी गले तक ऊर्ध्व है और हमारे शिविर में ये कई बार आ चुके हैं। जिगर शाह जी का प्रश्न है, गुरुजी कंठ चक्र में प्राणों का प्रेशर असहाय हो, होता है और मुंह से लार गले में खिंच जाती है ध्यान में, गुरुजी क्या करें राहत मिले। इनका कहना है कंठ चक्र में प्राणों का जो प्रेशर है असहाय हो जाता है, यानी कष्ट ज़्यादा मिल रहा होगा और जो लार है अंदर की ओर खिंचती है, क्या करें? हाँ, ये क्रिया ध्यानावस्था में होती है। इनका पूछना है कि थोड़ी राहत मिले। जिगर शाह जी, मैं कहना चाहूँगा, जो ये गले में आपका प्राणों का प्रेशर है ज़्यादा हो रहा, मैं भी मानता हूँ कि जब sadhak की साधना अच्छी होती है तो प्राणों का प्रेशर ज़्यादा होता है। कंठ चक्र पर आपकी साधना चल रही है और जब कंठ चक्र पर साधना चल रही हो किसी भी sadhak की, और अधिक साधना करेगा या शुद्धता अधिक होगी, कुण्डलिनी भी वहीं तक जाती होगी, तो स्पष्ट है प्राणों का प्रेशर बहुत ज़्यादा होगा। ऐसी अवस्था में साधकों की गर्दन या सिर पीछे की ओर चला जाता है, कष्ट तो होता ही होगा, ना गले की नाड़ियों में खिंचाव भी होता होगा और गला भी दुखता होगा। और हाँ, जो आपने लार की क्रिया की, हाँ वो होती है, सामान्य सी बात है। कम कैसे करें? तो जिगर शाह जी, मैं कहना चाहूँगा, मैं अपना ही उदाहरण दूंगा। जिस समय इसी प्रकार की अवस्था मेरी थी, कहाँ, कब? मिरज में, जब मैं मिरज में रहता था, मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ होती थी क्योंकि प्राणों का प्रेशर बहुत ज़्यादा था, और तो और मैं पीछे की ओर गिर भी जाता था। कई बार मैंने बताया कि प्राणों को गले के ऊपर जाने के लिए मार्ग नहीं मिलता है। इस जगह पर मार्ग अवरोध होता है, उसका कारण ग्रंथि है। तो साफ जाहिर है कि जब आगे का मार्ग नहीं मिलेगा, प्राण ऊपर की ओर दबाव देगा, कष्ट तो होगा ही होगा और गर्दन पीछे की ओर जाएगी। तो जिगर शाह जी, ये आपको सहना होगा अगर आपको अच्छे sadhak बनना है। आपने कहा सहायता मिले, सहायता मिले अर्थात कष्ट कम हो, तो उसके लिए मैं ये कहूँगा या तो आप साधना अपनी कम कर लें, शुद्धता कम कर लें, तो ऐसा तो आप करेंगे नहीं। और मैं भी राय नहीं दूंगा कि कष्टों के कारण आप अपनी साधना कम करें या शुद्धता कम करें, बिल्कुल ना करें, थोड़ा कष्ट सहें। थोड़ा और मैं खुल के बोल दूं, सही बात तो यह है, ये कष्ट सहना ही होता है, महीनों ही नहीं सालों सहना पड़ता है। अब कोई sadhak ये तर्क करे कि लो ऐसे कष्ट मैं क्यों सहूं, योग में क्या ऐसा होता है, अरे भाई ऐसा योग क्यों करूं। साधकों, हमें अपना आंतरिक विकास करने के लिए कष्ट तो सहना ही पड़ता है, किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए परिश्रम करना ही पड़ता है, और उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए या वहाँ तक पहुँचने के लिए तो कष्ट अगर रास्ते में आते हैं तो सहने ही पड़ते हैं। हाँ, उन्हें सुलझाया जा सकता है। बहुत से ऐसे कष्ट होते हैं सिर्फ भोग करके ही नष्ट किए जा सकते हैं। हाँ, कुछ सुलझाए भी जा सकते हैं। सुलझाने के लिए मैं यही कहूँगा कि जो हमारे जिगर शाह जी कहते हैं कि इन्हें कष्ट बहुत होता है, प्रेशर अधिक है तो गर्दन दुखती भी होगी, और सिर्फ ध्यान में ही नहीं दुखती है, कभी-कभी सोते समय, करवट बदलते समय और कभी-कभी ऑफिस में काम करते समय भी कुछ दर्द सा महसूस होता होगा, तो ये सहना पड़ेगा। और भी स्पष्ट करूं, ऐसी अवस्था में अगर मार्गदर्शक नज़दीक है, गुरु नज़दीक है, तो उसे थोड़ा सा कष्ट कम कर देना चाहिए। अगर अभ्यासी या sadhak कहता है कि मुझे असहनीय दर्द होता है, तो गुरु का कर्तव्य है कि कष्ट कम कर दे। तो आपका गुरु कौन है? स्पष्ट है, मैं ही हूँ, कैमरे में बोल भी रहा हूँ। चाहूँ तो यहाँ से मैं कष्ट कम कर सकता हूँ, लेकिन मैं अभी राय दूंगा कि आप कष्ट को सहन करिए। फिर भी आपको अगर कष्ट होता है तो फिर कोई बात नहीं, मैं दिल्ली रहूं या कानपुर रहूं, आपका कष्ट कम कर दूंगा। लेकिन एक बात ध्यान रखना, अगर आपका कष्ट मैंने कम किया तो आपकी जो साधना है वो थोड़ी कम हो जाएगी। जो ये आप गले में प्राणों का प्रेशर कह रहे हैं ना, तो जितना ज़्यादा प्रेशर होगा आप कष्ट सहेंगे। ये जो कष्ट सह रहे हैं ना, तो चित्त पर स्थित जो आपके संस्कार हैं वो नष्ट हो रहे हैं। कष्ट सह करके आप संस्कारों को नष्ट कर रहे हैं, और संस्कारों को नष्ट तो करना ही होगा। अगर आप, मैंने आपके कष्ट कम कर दिए, यानी जो दर्द हो रहा है तो इसका मतलब है प्राणों का प्रेशर कम हो जाएगा। ऐसी अवस्था में आपको ज़्यादा यहाँ से आगे की अवस्था प्राप्त करने के लिए या कण्ठ चक्र खोलने के लिए, कण्ठ चक्र से ऊपर जाने के लिए आपको ज़्यादा समय लगेगा। अब आप खुद ही बताइए, क्या आप ज़्यादा समय लगाना चाहते हैं, अपनी साधना कम करना चाहते हैं? तो भाई कोई बात नहीं, मैं आपका कष्ट थोड़ा सा कम कर दूंगा। तो आप निर्णय करके हमें आप मैसेंजर में लिख सकते हैं, फेसबुक पर किसी भी प्रकार से आप संदेश दे सकते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। तो आपके कष्टों को कम कर दिया जाएगा। लेकिन मैंने ऐसी साधना कभी नहीं की है कि मुझे कष्ट कम मिले। अरे भाई, कष्ट मिलेंगे तो उतना ही तो हम आगे जाएंगे। अब ये आपको निर्णय करना है। मैं तो पीछे गिरता था माता जी के सामने, यानी अपनी गुरु माता के सामने मैं पीछे गिर जाता था, मेरा सिर पीछे भूमि पर लगता था, कभी बड़ी ज़ोर से सिर में भी दर्द हो जाता था। होता है, और भी sadhak गिर जाते हैं, मेरे को sadhak रहे हैं, पीछे गिर जाते हैं, फिर धीरे से उठते हैं बैठ जाते हैं, फिर धीरे से उठते हैं बैठ जाते हैं। हालांकि मैंने ऐसे एक दो साधकों की मैंने साधना आ, में सहायता की है कि वो फिर सीधे बैठ गए हैं, ठीक है। आ, मुझे याद आ रहा है एक sadhak का नाम, नाम तो यहाँ उचित नहीं है। मैंने आ, एक साधिका के द्वारा कानपुर आईआईटी में विस्टर रूम में ठहरे हुए थे, वहाँ मैंने कम कराया और वो फिर वो सीधे बैठ गया, लेकिन फिर उसकी साधना थोड़ी कम जैसी हो जाती है, ठीक है। जिगर शाह जी शायद आपके प्रश्न का उत्तर दे दिया।
Thanks for watching. Remember to like, comment and subscribe.